विशे हिंदी इकाई दोव इदगा विद्यार्थी मित्र पहले विडियों में हमने प्रेमचंजी के बारे में पढ़ा और उनकी इदगा कहानी के बारे में भी थोड़ी सी चर्चा के आईए अब हम इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं हामित भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डर्ना नहीं अम्मा में सबसे पहले आऊंगा गाउ से मेला चला और बच्चों के साथ हामित भी जा रहा था कभी दोड़कर आगे निकल जाता फिर किसी पेड के निचे खड़े होकर साथ वालों का इंतिजार करता हामित के पेरो में तो जैसे पर लग गए है वो कभी ठक सकता था अमिना पोताना दुखना कारणे पोतानी उरडी मा जैनी रडे छे तो हामित अंदर जैनी पोतानी दादी ने कहे छे दादी तो दरिश नहीं हुँ सवथी पहलो आविश गाम मा थी मेडो चालेओ बधा बाड़कोनी साथे हामित पन जै रहो छे क्यारे ते दाड़ी ने आगण जतो रहतो तो पच्छी क्यारे ते पाचो कोई जारनी निचे जैने उभोरेतो अने पोताना साथी मित्रोनी रा जोतो हामेद ना पगमातो जाने पाँखो लागी गई होई एवू लागतो हतो ते चालवामा एटलो बधो जर्पी हतो कि ते क्यारे पन थाकी सकतो न हतो बड़ी बड़ी इमारती आने लगी यह अदालत है यह कॉलेज है यह कला घर है आगे चले हलवाईयो की दुकाने शुरू हुई आज खुब सजी हुई थी इतनी मिठाईया कौन खाता है देखो न एक एक दुकान पर मनो होगी हामेद औने तेना मित्रों चालता चालता जय रहा छे रस्तामा मोटी मोटी इमारत आवे छे अदालत आवी कॉलेज आवी कला घर आवियो अवे तेवो आगण वदी रहा छे औने रस्तामा जुए छे तो कंदोईनी दुकानों आववानी सरू थेगे छे एवो लागे छे के आजनों दिवस खुब सजाएलों छे अने आटली बधी मिठाईयों ते कौन खातों हशे ये विचार वाजिव हतों हमेद जुए छे कि एक एक दुकान पर जाने मन मन मिठाईयों हसे सहसा सहसा यानि की एकाएक अचानक इदगाह नजर आई इमली के घने वरुक्ष की छाया है नीचे पक्का फर्ष है उस पर जाजिम बिछी हुई जाजिम यानि की गाली चा रोजेदारों की पंक्तिया यानि की लाइने एक के पिछे एक न जाने कहां कहां तक चली गई है यहां कोई धन और पद नहीं देखता यानि की यहां किसी भी प्रकार का भेदवाव नहीं होता इन ग्रामीनों ने भी वजू किया वजू यानि की हाथ और पाउधूने की क्रिया वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गई और पिछे से लाइन में खड़े हो गई कितना सुन्दर संचालन है कितनी सुन्दर व्यवस्ता हजारों सीर एक साथ सिजदे यानि की एक प्रकार की मुद्रा में जूख जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं यानि की नमाज पड़ने के लिए एक साथ सब लोग जुख जाते हैं और एक ही साथ खड़े होते हैं मानों भात्रुत्व का एक सुत्र समस्त आत्माओको एक कड़ी में कड़ी यानि की एक पंक्ती में पिरोय हुए है अच्चानक इदगा देखाई रही चे आमली ना घटादार बुर्ख्ष नो छायो छे अने निचे पाकु भॉय तड़ियो छे अने ए भॉय तड़िया उपर गाली चो पाथरेलो छे रोजा करेला मानोसोनी लाइनो लागेली छे अने कौन जाने केटली वधी लाइनो छे क्या क्या सुधी लाइनो लांबी थेली छे अहिया कोई पन प्रकार नो धन के पद कोई पन प्रकार ने उच निच जोवामा आवती नथी बदाने समान गणवामा आवे छे आवेला ग्राम जनोए पन वजो वजो के एटले हाथ पक धोवानी क्रिया पूर्ण करी अने पाचर थी लाइन मा जैनी उपा रही गया केटलू सुन्दर संचालन छे, केटली सुन्दर व्यवस्ता छे, केटला एहजारों लोको एक साथे अल्लाहना दर्बार मा नमसे अने पच्छी एक कज साथे उपा थशे मानी लोके भाय चारा रूपी एक दोरू अब दाज मनुष्यों ना आत्मा ने एक साथे एक कड़ेनी जयम जोडीने राखे छे हामिद अनी तेना गाम लोको इदगा पोहची जाय छे, त्या जैने जुए छे केटले सुन्दर जग्या छे, सरस आमलीना व्रूप्ष्नों चायडों छे अने लामबा खुल्ला भोय तड़िया पर गाली चाओ पात्रेला छे हामिद अनी तेना गाम लोको पन हत्पक दोवानी क्रिया पूर्ण करी लायन मा बैसी जाय छे अने बद्धा लोको हजारो करोडो लोको एकज साथे नमाज पड़वानी क्रिया पूर्ण करी छे आ द्रश्य जोईने एवु लागे छे, जाणे के आ वधाज मानशोनों आत्मा एक सुत्रमा बंधा एलो होई नमाज खत्म हो गई, लोग आपस में गले मिल रहे, गले मिलना यानि की एक दूसरे को भेटना अब मिठाईया और खिलोनों की दुकानों पर धावा होता है, धावा यानि की आक्रमन ग्रामेनों का यह दल इस विशे में बालकों से कम उस्सा ही नहीं है यह देखो, हिंडोला है, एक पैसा देकर चड़ जाओ, कभी आसमान पर जाते हुए मालुम होता है कभी जमिन पर गिरते हुए, यानि की चबडोर में बैठ जाओ, तो कभी उपर जाते हो और कभी नीचे आते हो यह चरकी है, लकडी के हाथी, घोडे और उट चड़ों से लटके हुए है एक पैसा देकर बैठ जाओ, और पचीस चक्कोरों का मजा लो महमूद, महसीन, नूरे और सम्मी इन घोडों पर बैठते हैं हामिद दूर खड़ा है, और मन ही मन सोच रहा है तीन पैसे तो उसके पास है, लेकिन सोचता है अपने कोश का कोश यानि की धन, खजाने का एक तिहाई, जरासा चकर खाने के लिए नहीं दे सकता नमाज पड़वानू काम पूर्णत थयू लोको एक बिजाना घड़े मड़ी रहाची, एतली के एक बिजाने बेटी रहाची हवे लोको मिठाई औने रमकडाओनी दुकानों पर आक रमन करशी एतले के हवे लोकोनू टोडू रमगडा अने मिठायोनी दुकानो पर चशे गामणा माथे आवेलू आ टोडू पन आ विशेमा एतले के बजारमा फरवामा बाड़को थी कई थोड़ा उस्जाही न थी परन्तु बाड़कोनी जेमज आ टोडू पन खुबज उस्जाहमा छे आज वो घिंडोडो छे एक पईसो आपी ने तेमा बैसी जाओ तेमा बैसी ने एवू लाग से के थोड़ी वार आकासमा पहुची गया होई अन्य पाच्छा थोड़ी वार जमिन परावी गया आजू आछे चकडोडू लाकडीना हाथी घोडा अन्य उट ते जे लामबा सडिया की लटकाएला छे एक पईसो आपी ने एमा बैसी जाओ अन्य पच्छी पच्ची स्वार गोड गोड गुमवाना मजा मानों महमुद, महसेन, नुरे अन्य सम्मी आबधा आ गोडा उपर बैसे चे हामेद दूर उभोववो आब दाने जुए रहो छे, तेनी पासे त्राण पईसा छे, परंतु ते एवु विचारी रहो छे, के पोतानी पासे रहेला खजा नाम, कोश एटले के खजा नामा थी आम एक पैसो, एक तीहा येट लेके एक तृत्याँश, एक पैसो, अवी रिते खोटी चक्कर खावा मा, गोडगोड गुंबा मा, कोई रिते आपी देवाए सब चर्खियों से उतरते हैं, खिलोने लेंगे, इधर दुकानों की कतार लगी हुई है, कतार यानी की लंबी लाइन तरह तरह के खिलोने है, सिपाही और गुजरिया, राजा और वकिल, बिस्ती और धोबिन वाह, लगता है, अब बोलना ही चाहते है, महमुद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कंधे पर बंदूक रखे हुए, मालुम होता है, अभी कवायत लिये चला आ रहा है महसीन को बिस्ती पसंद आया, कमर जुकी हुई, उपर मशक रखे हुए है, मशक का मूह एक हाद से पकड़े हुए है कितना प्रसंद नहीं, शायद कोई गीतगा रहा है, बस मशक से पानी उडेल नहीं चाहता है बिचारो हामेद दूर उभू रही ने, पोताना मित्रों ने जोई रहे छे हवे बधाज मित्रों चकडोर पर्थी नीचे उतरी ने आवे छे अन्ने हवे बधा रमकडा खरिद से, आ बाजो रमकडानी दुकानोंनी लाम्बे लाम्बे लाहिनों लागेली छे जात जातना अने भात भातना रमकडा छे, सिपाही, अन्नी गुजरिया, गुजरिया एटले के गुर्जर जाती निस्त्री, रागीनी राजा अने वक्किल, धोबी अने बिस्ती, बिस्ती एटले के लोकोना घरे जै गेर गेर पाने पोहचाडवा वाडों मानस वाह, आ बधा पुतडा जोईने लागे छे के, आ बधा पुतडा हम्राज बोलवा लाग से महमुद सिपाहेनो पुतलू खरी दे छे, खाकी युनिफोर्म अने लाल पागलू वाडो अने, खबा पर बंदूग राखेलो जोवा मले छे, अने, आ सिपाहीनो पुतलू जोईने एवु लागे छे, के हम्राज परेर करीने चालिव आवसे जुओ, हवे महसेन सुले से, जुओ, महसेन नेतो बिस्ती गमी गयो बिस्ती नी कमर वडेली छे, अने, उपर मशक बांधेली छे, मशक एटले चामडा माथी बनावामा आवेली थेली, के जेनी अंदर पाणे भरवामा आवे छे बिस्ती ए मसक नू मो एक हाथी पकड़ेलू छे, बिस्ती नू पुत्रू केटलू खुश अने प्रसन लागे छे, जुओ, ने एवू लागे छे, के आ पुद्रू कदाज कोई गीत गाई रहू हसे बिस्ती नू पुत्रू जुओ ने एवू लागे छे, के हमला आज आ बिस्ती पुतानी मसक माथी पाणे छाट से नूरे को वकिल से प्रेम है, यानी की नूरे को वकिल का पुत्रा पसंद आया काला चोगा, निचे सफेद अचकन, अचकन के सामनी की जेब में खड़ी, सुनहरी जंजील, एक हाथ में कानून का पुत्रा लिये हुए, मालूम होता है अभी किसी अदालत से जीहर या बहस के लिए चले आ रहा है ये सब दो-दो पैसों के खिलोने है, हमीद के पास कूल तीन पैसे है इतने महेंगे खिलोने कैसे ले? खिलोना कही हाथ से चुट गया तो चूर-चूर हो जाएगा, यानी की तूट जाएगा जरा पाने पड़े तो सारा रंग दूल जाए, ऐसे खिलोने किस काम के? उन्हे लेकर वह क्या करेगा? काला चूगा यानी की काला कोट निचे सफेद अचकन अचकन यानी की 6, 6 शपेद 6 हमेद ना मित्र नूरे ने तो वकिलनों पुतलू खुबज पसंदावी वकिलना पुतलाये कालो कोट अनी निचे सफेद सट पहर्यू छे सटना सामेना खिचामा एक घडियाल छे, सुनहरी एटले की सोनेरी कलरनी साकल अन्ने पुतलाना एक हाथमा काईदा कानून नो चौपडो छे वकिलनों पुतलू जोईने एवू लागे छे के आ पुतलू हमना अज कोई अदालत माथी वाद विवाद करी केस लड़ीने आवी रहू छे आ बधा रमकडा बे बे पैसा ना छे, परन्तु हामेद नी पासे तो फक्त त्रोणोज पैसा छे तो पच्छी हामेद आटला मोंगा रमकडा कई रिते खरी दे अने वड़ी आ बधा माटीना रमकडा जो कदाच हाथ थी छुटी गया तो नीचे पड़ी भांगी ने टुकडे टुकडा थाई जशी अने वड़ी पुतला उपर चु थोडू पाणी पड़े तो पुतला नो बधोज रंग धोगाई जशी आवा रमकडा सू कामना हामिद आवा रमकडा लईने सू करसे कारण के हामिद एतलो करेब छे के तेनी पासे फक्त 3.00 पैसा चे अने जो ए 3.00 पैसा आवा व्यर्थ रमकडामा बगार से तो ते बिजू कई पन खरी दी शक्से नहीं झाल झाल